नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bose study में। मैं हूं आकाश आप सभी के साथ। दोस्तों आज की क्लास में हम करने वाले हैं 6 मंथ का करंट अफेयर 2022 का, जो आपका जनवरी से लेकर जून तक का करंट अफेयर है। तो दोस्तों क्लास शुरू करने से पहले एक बार क्लास को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, जिससे वो भी क्लास को जुड़ सकें और दोस्तों, दोस्तों क्लास को देख सकें। तो साथियों देखते हैं कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। और दोस्तों यह जो क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं आपको, यह आपको किसी ना किसी एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे एज it is. तो देखते हैं साथियों कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो साथियों फर्स्ट क्वेश्चन है, पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल जीवन बीमा प्रमाण पत्र प्रणाली शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? दोस्तों मैं आपको कुछ टाइम दूंगा और आपको आंसर टिक करना होगा और उसके बाद मैं क्या करूँगा, अपना आंसर बताऊंगा और आगे बढ़ूंगा। तो साथियों इसका आंसर क्या होगा बताइए, कर्नाटक, गुजरात, उड़ीसा या केरल? तो साथियों इसका आंसर होगा उड़ीसा। सेकंड क्वेश्चन है, कौन सा शहर दुनिया का सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क वाला शहर बन गया है? बताइए इसमें से कौन सा है? शंघाई है, जकार्ता है, कुआलालंपुर है या लंदन है? कौन सा आंसर इसमें सही होगा? तो कौन सा होगा? शंघाई, चीन। यह कौन सा बन चुका है? यह सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क वाला शहर बन चुका है। शंघाई कहाँ पे है? चीन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? विनय कुमार त्रिपाठी को, नवीन अग्रवाल को, वी के यादव या सुनील शर्मा? इसमें से कौन बने बताइए। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो यह बने हैं विनय कुमार त्रिपाठी बने हैं। कौन बने हैं? विनय कुमार त्रिपाठी। कौन है ये? रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बने हैं और मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने भारत तटरक्षक बल के 24वें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया? बताइए। दोस्तों जो करंट अफेयर हम कर रहे हैं यह 6 मंथ की, अगर आप मुझसे डेली पढ़ रहे होंगे तो साथियों आप कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, क्योंकि हम सारे क्वेश्चन ये अपने करंट अफेयर में डेली कवर करते हैं। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? पी एस रानीपेसे, बी एस पठानिया, सुरजीत सिंह देसवाल या उदयन बनर्जी? कौन सा आंसर इसमें से सही होगा? तो दोस्तों कौन सा आंसर सही होगा? ये होगा P S Pathania, V S Pathania. कौन है यह? यह भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक के रूप में इन्होंने पदभार अपना ग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जनवरी 2020 को डीआरडीओ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? साठवां, बासठवां, चौंसठवां, छियासठवां। तो एक क्वेश्चन तो क्लियर हो गया आपका कि डीआरडीओ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 जनवरी को डीआरडीओ का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और यह कौन सा स्थापना दिवस था? तो यह चौंसठवां था। कौन सा था? चौंसठवां। किसका है? डीआरडीओ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली कंपनी कौन सी है जिसने हाल ही में 3 ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हासिल किया? कौन सी कंपनी है वो? एप्पल, सैमसंग, माइक्रोसॉफ्ट या अमेजन? इसमें से कौन सी कंपनी है जिसने 3 ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हासिल किया है? तो साथ ही कौन सी होगी? एप्पल होगी। कौन सी कंपनी है? एप्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस दिन को भारत में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की?
पंद्रह जनवरी, सत्रह जनवरी, सोलह जनवरी या बीस जनवरी? कौन सा आंसर इसमें सही होगा? तो कौन सा आंसर होगा? सोलह जनवरी आपका करेक्ट आंसर है। किसने शुरू की है? नरेंद्र मोदी ने। क्या शुरू किया है? तो राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में है बनाने की घोषणा की है। कौन सा? सोलह जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bose the untold story of an inconvenient inconvenient nationalist नामक नई जीवन की लेखक कौन है? यह बुक किसने लिखी है बताइए। राहुल रैवाल ने, दिनचार पटेल ने, चंद्रचूर घोष ने या गौतम चिंतामणि ने? किसने यह पुस्तक लिखी है और क्या इसका आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा चंद्रचूर घोष ने यह पुस्तक लिखी। किसने लिखी है? जो बोस द अनटोल्ड स्टोरी है यह किसने लिखी है? तो यह लिखी है चंद्रचूर घोष ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पॉप्स भारत का पहला बुद्धिमान संदेश वाहक है, यह क्या है बताइए। फाइव पैसा, पेटीएम मनी, फोन पे या मोबीक्विक, इसमें से कौन सा होगा आंसर बताइए। तो साथियों आपका जो आंसर होगा वो कौन सा है? यह है आपका पेटीएम मनी। क्या है? तो जो पॉप्स भारत का पहला बुद्धिमान संदेश वाहक बना है वो पेटीएम मनी बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है बताइए। फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है? सुब्रमण्यम स्वामी, रघुराम राजन, बिमल जालान या डॉक्टर किरण बेदी? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? तो कौन सा आंसर सही होगा? डॉक्टर किरण बेदी। कौन है? डॉक्टर किरण बेदी किसकी है? फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक की है, लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल का खिताब किसने जीता बताइए। डेनियल कॉलिंस ने, एस्ले बार्टी ने, सिमोना हालेप ने या कैरोलिना ने? इसमें से किसने जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन? तो किसने जीता है? एस्ले बार्टी ने। किसने जीता है? एस्ले बार्टी ने ऑस्ट्रेलिया ओपन जीता है। और यह कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो यह ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन ऑपरेशन खात्मा नामक पुस्तक के लेखक हैं? किसने लिखी है ऑपरेशन खात्मा? किरण बेदी, आरसी गंज, अश्वनी भटनागर या ए और बी दोनों ने लिखी है? बताइए किसने लिखी है यह पुस्तक? तो दोस्तों यह आपकी आरसी गंज और अश्वनी भटनागर ने लिखी है, किरण बेदी ने नहीं लिखी है। ठीक है, किसने लिखी है? तो बी और सी आंसर होगा आपका, ये गलत है, बी और सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है बताइए। एक फरवरी, दो फरवरी, छः फरवरी या आठ फरवरी? विश्व वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है? तो सही इसका आंसर होगा दो फरवरी को। कब मनाते हैं हम? दो फरवरी को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि दो फरवरी 1971 को क्या हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए हम ये मनाते हैं। कहाँ पे हुई थी इसकी स्थापना? तो दोस्तों ईरान में हुई थी। कहाँ हुई थी? ईरान में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय दिवाला और दिवालियापन बोर्ड आईबीवीआई के नए अध्यक्ष कौन बने, किसे नियुक्त किया गया है बताइए।
सुधाकर शुक्ला को, रवि मित्तल को, नवरंग सैनी को या मुकुलिता विजय गर्वीय को? इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो आपका सही आंसर होगा रवि मित्तल। कौन बनी है? आईबीबीआई के अध्यक्ष जो आपके बनी है वो बनी है रवि मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने? कौन से? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के कौन बनी है? यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? S Jagdish Kumar, Satish Chandra, V S Krishna या हृदयनाथ कुंजरन? इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो आपके जो यूजीसी के अध्यक्ष बने हैं या विश्वविद्यालय अनुदान के आयोग के अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने हैं? जगदीश कुमार बने हैं। कौन बने हैं? S Jagdish Kumar. Next question है, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा की जीवनी के लेखक कौन है? गोल्डन बॉय किसने लिखा है बताइए। जो गोल्डन बॉय पुस्तक है यह किसने लिखी है? जगजीत कौर ने, नवदीप सिंह गिल ने, वी एन गोस्वामी ने या मनोरमा झापा ने? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बताइए। तो सही इसका आंसर आपका होगा नवदीप सिंह गिल। कौन सा होगा? नवदीप सिंह गिल इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए सीईओ और एमडी के रूप में किसने नियुक्त किया गया बताइए। बिलाल एर्दोगन को, टेमेल कोटल को, कैंपबेल विल्सन को या इनमें से कोई कोई नहीं? सही आंसर क्या होगा? तो क्या होगा सही आंसर? कैंपबेल विल्सन। कौन बनी है? यह एयर इंडिया के सीईओ और एमडी भी नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने 2022 के अपने पहले प्रक्षेपण में किस पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया? ई ओ वन को, ई ओ टू को, ई ओ थ्री को, ई ओ फोर को। यह क्या है? यह अर्थ ऑब्जर्वेशन है। क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। सही आंसर इसका क्या होगा ये बताइए। तो क्या होगा? अर्थ ऑब्जर्वेशन फोर से लॉन्च किया है। किसने? इसरो ने लॉन्च किया है पहले प्रक्षेपण को पृथ्वी अवलोकन के उपग्रह के लिए, जो सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। और क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन फोर से इसे लॉन्च किया गया। किसने लॉन्च किया है? इसरो ने। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर बैंगलोर में है। कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर जो आपका है वो बेंगलुरु में है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने बताइए। संजय मल्होत्रा, निधि छिब्बर, राजेश कुमार या विनीत जोशी? इसमें से कौन सा आंसर सही है? सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो निधि छिब्बर है। कौन बनी है? निधि छिब्बर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिडबी के सिडबी का waste to waste creation programme किस राज्य में शुरू किया गया? महाराष्ट्र में, तेलंगाना में, उत्तराखंड में या पश्चिम बंगाल में? किसका? सिडबी का वेस्ट टू वेस्ट। तो कहाँ शुरू किया गया है? पश्चिम बंगाल में यह प्रोग्राम शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, gaming app A twenty three का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? ए टू थ्री, आपने कई बार देखा होगा इसका ऐड आता है, आपको याद आया? कई बार इसका ऐड आता है हमारे मोबाइल पे, हमारे टीवी पे। तो किससे नियुक्त किया गया है? जो इसका ऐड करता है वही इसको नियुक्त किया गया है, ऑलमोस्ट वही इसका ऐड करता है। तो कौन है वह? शाहरुख खान है। एट टू थ्री के जो ब्रांड एम्बेसडर बने वो कौन बने हैं? शाहरुख खान बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला दुनिया का पहला बैंक बन चुका है? कौन है वह? World bank, JP Morgan bank या बैंक ऑफ चाइना या भारतीय स्टेट बैंक? बताओ जो हमारी एसबीआई है वो। तो सही आंसर इसमें से क्या होगा? तो सही आंसर आपका होगा जेपी मॉर्गन बैंक। कौन सी बैंक है? जेपी मॉर्गन बैंक इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hindustan Unilever limited board HULV H U L V का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? लीना नायर को, हरीश मनवाड़ी को, एलन जॉय को या नितिन परांजपे को? इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों इसमें? नितिन परांजपे। नितिन परांजपे कौन बनी है? तो यह हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल एम एम नरवाने ने भारतीय सेना में किस रेजिमेंट की चार बटालियनों को राष्ट्रपति के रंग से सम्मानित किया? Garhwal rifles, Jat regiment, Punjab regiment या पैरासूट रेजिमेंट? कौन सा आंसर सही है बताइए। जो हमारे नरवाने हैं, जो जनरल हैं हमारे आर्मी के, इन्होंने किसे सम्मानित किया है राष्ट्रपति के रंग से? तो कौन है? पैरासूट रेजिमेंट से सम्मानित किया है। कौन से से? पैरासूट रेजिमेंट सम्मानित किया है राष्ट्रपति के रंग से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस आईआईटी ने किसानों के लिए किसान मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया? आईआईटी मुंबई ने, आईआईटी कानपुर ने, आईआईटी गुवाहाटी ने या आईआईटी रुड़की ने? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बताइए। किसानों के लिए किसान मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया है? आईआईटी रुड़की ने। किसने? आईआईटी रुड़की ने किसानों के लिए किसान मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली खेलो इंडिया नेशनल रैंकिंग महिला तीरंदाजी किस शहर में आयोजित होगी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, क्योंकि दोस्तों पहली बार हो रही है इसीलिए है। पहली खेलो इंडिया नेशनल रैंकिंग महिला तीरंदाजी किस शहर में आयोजित होगी? क्या इसका सही आंसर होगा बताइए। जमशेदपुर, मुंबई, गोवा या बेंगलुरु? इसमें से कौन सही आंसर है? तो जमशेदपुर इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने के के पटेल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का उद्घाटन कहाँ पे किया? मालदा, पाली, फैजाबाद या भुज? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए। बताइए इसमें कौन सा आंसर सही है? तो इसमें जो आंसर सही होगा वो क्या होगा? भुज। क्या होगा? भुज आपका जो गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने विशाखापत्तनम में नौवें नौसैनिक अभ्यास स्लाइन एक्स का आयोजन किया? बताइए। दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, स्विट्जरलैंड या श्रीलंका?
किसके साथ किया है सलाई नेक का अभ्यास? आप उसके देखो सलाई नेक्स्ट मैंने बताया किस किसके साथ किया है। तो कौन है वह देश? तो वह है श्रीलंका। कौन है? देखो सलाई नेक्स्ट में मालूम है एस एल यानी कि श्रीलंका, और आई का मतलब क्या है? इंडिया। तो इसके साथ क्या हुआ है? हमने अभ्यास किया। कहाँ किया है? तो विशाखापत्तनम में किया है। और यह कौन सा अभ्यास है? तो यह नौसेना का अभ्यास है। कौन सा है? तो यह नौसेना का अभ्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य के मुख्यमंत्री के पाँचवीं कक्षा तक के सभी सरकारी प्राथमिक विद्यालयों के छात्रों के लिए सभी कार्य दिवसों में पौष्टिक नाश्ता प्रदान करने के लिए नाश्ता योजना की घोषणा की गई? तो कुल मिला के यह है कि नाश्ता घोषणा, नाश्ता योजना की घोषणा किस राज्य ने की है? कर्नाटक ने, तमिलनाडु ने, आंध्र प्रदेश ने या केरल ने? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए, कौन सा आंसर इसमें से सही होगा? तो दोस्तों आपको जो आंसर सही है वो कौन सा है? तमिलनाडु। किसने की है नाश्ता योजना की घोषणा? तमिलनाडु ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूं सुक योल किस देश के राष्ट्रपति बने? दक्षिण कोरिया, चीन, मलेशिया या जापान? कौन सा आंसर इसमें सही होगा बताइए। दक्षिण कोरिया, चीन, मलेशिया या जापान? तो सही आंसर है दक्षिण कोरिया। यूं सु योल किसके बनी है? तो यह दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा glass bottom bridge walk long पैदल यात्री पुल किस देश में उत्पन्न हुआ या खोला गया है बताइए। म्यांमार, थाईलैंड, मालदीव या वियतनाम? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? तो वियतनाम इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? दो मई, एक मई, पाँच मई और सात मई। साथियों जितने भी इन आपके दिवस हैं, ये दिवस आप सारे याद कर लेना, क्योंकि दिवस साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे एग्जाम बेस के लिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाते हैं हम लोग? तो एक मई को मनाते हैं। कब मनाते हैं? तो एक मई को हम अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीडर पॉलिटिशियन सिटीजन्स नामक पुस्तक किसने लिखी बताइए। लीडर पॉलिटिशियन सिटीजन्स नामक पुस्तक किसने लिखी? रशीद किदवई ने, रमेश थमलिमनी ने, रमेश कंडोला कंडुला ने या अमिताभ कुमार ने? इसमें से सही आंसर क्या हुआ? तो सही आंसर होगा रशीद किदवई। क्या होगा? रशीद किदवई ने कौन सी पुस्तक लिखी है? लीडर पॉलिटिशियन सिटीजन्स। यह पुस्तक किसने लिखी है? रशीद किदवई ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने सौ सार्वजनिक सेवाओं को डोर स्टॉप डिलीवरी करने के लिए मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत की? कौन सी योजना? मुख्यमंत्री मितान योजना। इसकी शुरुआत किसने की है? तेलंगाना ने, जम्मू एंड कश्मीर ने, उत्तर प्रदेश ने, छत्तीसगढ़ ने। इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बताइए। तो यह क्या आंसर सही होगा? छत्तीसगढ़। कौन सा है? छत्तीसगढ़। इसने कौन सी योजना शुरू की है? मुख्यमंत्री मितान योजना इसने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Federal Reserve Bank of New York के कक्षा के कक्षा वी निदेशक के रूप में, निदेशक मंडल के रूप में किसे चुना गया? कौन है वह आंसर बताइए। तरुण कपूर, अरविंद कृष्णा, नंद मूलचंदानी या सुमन बेरी? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? अरविंद कृष्ण। कौन सा होगा? अरविंद कृष्ण इसका सही आंसर है जो चुने गए हैं उस मंडल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरहुल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? बताइए। सरहुल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड, असम, उत्तराखंड या उड़ीसा? कौन सा आंसर सही होगा बताइए।
सरहुल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड, असम, उत्तराखंड या उड़ीसा? तो दोस्तों इसका जो आपका सही आंसर होगा वो क्या होगा? आपका जो सही आंसर दोस्तों है आपका वो है उड़ीसा। कौन सा है? झारखंड दोस्तों सही आंसर आपका, सॉरी झारखंड आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को, एक जून को, एक जुलाई को या पाँच जून को? राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है बताइए। तो दोस्तों आपका राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? एक जुलाई को। पाँच जून को क्या मनाया जाता है यह आप मुझे कमेंट करके बताइए कि पाँच जून को हम लोग क्या मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी की बैठक कहाँ आयोजित हुई? दिल्ली, हरियाणा, कर्नाटक या चंडीगढ़ में? बताइए। तो चंडीगढ़ में जीएसटी की बैठक आयोजित हुई। अभी आप मुझे बताइए कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जो आपकी जीएसटी है, जीएसटी की अध्यक्षता किसने की थी, यह आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित विंबलडन ग्रैंड स्लैम को किसने जीता? बताइए। अभी विंबलडन ग्रैंड स्लैम हुआ है, इसे किसने जीता? राफेल नडाल ने, नोवाक जोकोविच ने, रोजर फेडरर ने या माटेओ ने? किसने जीता है? तो दोस्तों विंबलडन ग्रैंड स्लैम आपका जीता है नोवाक जोकोविच ने। किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। राफेल नडाल ने कौन कौन से मैच जीते हैं, आप मुझे कमेंट करके आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के पंद्रहवें सीएम बने हैं, वहाँ के गवर्नर कौन है? बताइए। महाराष्ट्र के गवर्नर अभी कौन है? कलराज मिश्र, थावरचंद गहलोत, भगत सिंह कोश्यारी या विश्वभूषण हरिचंदन? इसमें से कौन अभी महाराष्ट्र के गवर्नर हैं? तो भगत सिंह कोश्यारी कौन है अभी? महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, Q S best student cities ranking के अनुसार भारत का कौन सा स्थान शीर्ष पर रहा? बताइए कौन सा स्थान हमारा भारत का शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों कौन रहा है? मुंबई। मुंबई 103 स्थान पर रहा, जो कि भारत में कौन से स्थान पे है? शीर्ष पर है। जबकि हैदराबाद कौन से स्थान पर रहा? तो हैदराबाद 114वें स्थान पर रहा। किसकी? Q S best student cities ranking के अनुसार। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, भारत के महान्यायवादी का कार्यकाल तीन महीने बढ़ाया गया। तो वर्तमान में भारत के महान्यायवादी अभी कौन है बताइए? मनोज सोनी, राजीव कुमार, के के वेणुगोपाल या जी सी मोरजी मुर्मू। कौन अभी वर्तमान में भारत के महान्यायवादी हैं? तो के के वेणुगोपाल भारत के न्यायवादी हैं। और यह कौन से आर्टिकल में आते हैं बताइए? तो यह आर्टिकल आपके 76 में आते हैं। किसमें आते हैं? आर्टिकल 76 में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने P S L V C fifty three से सिंगापुर का D S earth observation satellite launch किया। इसरो के वर्तमान में अभी अध्यक्ष कौन है बताइए? के सिवान, सतीश रेड्डी, एस सोमनाथ या इनमें से कोई नहीं? क्या इसका सही आंसर होगा? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो क्या है ना, अभी एस सोमनाथ। कौन है? एस सोमनाथ अभी इसके अभी हेड हैं। अब आप मुझे कमेंट में बताइए कि इसकी इसरो की स्थापना कब हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रसिद्ध जगन्नाथ रथ यात्रा कहाँ मनाई जाती है? अभी हाल ही में जगन्नाथ यात्रा मनाई गई है। असम, तेलंगाना, उड़ीसा या तमिलनाडु? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए।
सही आंसर आप मुझे बताइए कौन सा आंसर सही है। जगन्नाथ यात्रा जो आपकी मनाई जाती है कहाँ मनाई जाती है? उड़ीसा में। उड़ीसा में कहाँ से मनाई जाती है? तो उड़ीसा में है, पुरी में मनाई जाती है। असम में कौन सी जो मेला है अभी आपके अभी हाल ही में आयोजन हुआ है मेला, कौन सा मेला है और कौन सा वो जो मंदिर है वो भी बताइए उसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा इनोवेशन कैंपस टी हब 2.0 का उद्घाटन कहाँ हुआ? बेंगलुरु, मुंबई, चेन्नई या हैदराबाद? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो क्या होगा? हैदराबाद होगा। क्या होगा? हैदराबाद में अभी इसका उद्घाटन हुआ है। किसका? दुनिया के सबसे बड़े इनोवेशन कैंपस 2.0 का उद्घाटन भी कहाँ हुआ है? तो हैदराबाद में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में राष्ट्रीय खेल की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? उड़ीसा, गुजरात, हरियाणा या असम? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बताइए। बताइए कौन सा आंसर इसमें से सही होगा। तो साथियों इसका जो आंसर सही होगा वो क्या है? गुजरात। गुजरात क्या करने वाला है? अभी राष्ट्रीय खेल की मेजबानी करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खुफिया ब्यूरो यानी कि आईबी के निदेशक कौन बने? अरविंद कुमार, सामंत गोयल, राजीव कुमार या तपन कुमार डेका? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए। आईबी के निदेशक अभी कौन बने हैं? तो आईबी के निदेशक अभी तपन कुमार डेका बने हैं। कौन बने हैं? तपन कुमार डेका। और अरविंद कुमार कौन है? तो यह पहले थे, अब यह रिटायर हो चुके हैं। किसके? तो यह पहले आईबी के निदेशक थे। सामंत गोयल कौन है दोस्तों? तो सामंत गोयल आपके अभी रॉ के हेड है। किसके? रॉ के अभी हेड है। और राजीव कुमार कौन है? तो दोस्तों राजीव कुमार अभी आपके मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। कौन है? तो यह राजीव कुमार आपके मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, याद रखना दोस्तों आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना किस राज्य ने शुरू की? मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना किस राज्य ने शुरू की है? राजस्थान ने, हरियाणा ने, हिमाचल प्रदेश ने या उत्तर प्रदेश में? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए। मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना राजस्थान ने शुरू की है। किसने शुरू की है? तो यह राजस्थान ने शुरू की है। इसमें जो एक से आठ साल तक के आपके बच्चे हैं उन्हें क्या दिया जाएगा? दूध दिया जाएगा, जिससे उनकी हेल्थ क्या हो, अच्छी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएस दिनकर गुप्ता किस के महानिदेशक नियुक्त किए गए? बताइए। आईपीएस दिनकर गुप्ता सीबीआई के, रॉ के, सीबीडीटी के, एनआईए के। अब देखिए, अभी मैंने आपको बता दिया रॉ के कौन है। अब तीन लोग बचे, तीन में से आप खुद एलिमिनेट कर सकते हैं कि कौन कौन किसका होगा। बताइए। आईपीएस दिनकर गुप्ता भी किसके निदेशक बने हैं? तो एनआईए के। किसके बने हैं? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अभी कौन बनी है? तो महानिदेशक बने हैं। कौन बने हैं? IPS Dinkar Gupta. Next question है, 2023 में जी ट्वेंटी की बैठक कहाँ होगी? भारत, इंडोनेशिया, रूस या चाइना? इसमें से कहाँ होगी जी ट्वेंटी की बैठक 2023 में? तो यह भारत में होगी। कहाँ होगी? भारत के जम्मू कश्मीर में होगी। और इंडोनेशिया इंडोनेशिया में 2022 की बैठक होगी। कहाँ होगी? 2022 की, यानी कि इस साल की बैठक कहाँ होगी? इंडोनेशिया में होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीनार पक्षी गांव को आर्द्रभूमि के रूप में अधिसूचित किया गया, यह गांव कहाँ पर है? राजस्थान, हरियाणा, बिहार या पंजाब? तो दोस्तों यह आपका राज कहाँ पे है? तो यह राजस्थान में है। टोटल साइट कितनी है हमारे पास अभी? कितनी है टोटल साइट रामसर साइट की? तो अभी हमारे पास उनचास रामसर साइट है हमारे भारत में। कितनी टोटल? उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन आईओए के अध्यक्ष अभी कौन बने बताइए? भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष अभी कौन बने हैं? सही आंसर इसका क्या है बताइए? नरेंद्र बत्रा, अनिल खन्ना, थॉमस वॉक या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों अभी कौन बने हैं? अनिल खन्ना। कौन बने हैं? अनिल खन्ना इसका सही आंसर है। जो आपकी भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष बनी हैं वो अभी अनिल खन्ना बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक वाटर में भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पावर परियोजना कहाँ शुरू हुई? केरल, मध्य प्रदेश, राजस्थान या हरियाणा? सही आंसर इसका क्या है? तो बैक वाटर भारत में सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पावर परियोजना केरल में शुरू हुई है। कहाँ शुरू हुई दोस्तों? तो यह योजना केरल में शुरू हुई है। और इसकी क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता 101.6 मेगावाट है। कितनी है? 101.6 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सेवन का सम्मेलन जर्मनी में आयोजित हुआ, कौन सा देश जी सेवन में शामिल नहीं है? जापान, जर्मनी, इटली या रूस? इसमें से कौन सा आंसर है जो उसमें शामिल नहीं है? तो दोस्तों रूस इसमें शामिल नहीं है। रूस पहले किसमें था? तो जी एट में शामिल था रूस, लेकिन अब क्या है, रूस को निकाल दिया गया। 2014 से रूस को निकाल दिया गया और फिर से यह क्या बन गया, जी सेवन बन गया, जबकि जापान, जर्मनी और इटली यह सब जी सेवन में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मेडिसेप चिकित्सा बीमा योजना की शुरुआत किस राज्य ने की? मेडिसेप चिकित्सा बीमा योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है बताइए? केरल ने, कर्नाटक ने, तमिलनाडु ने या आंध्र प्रदेश ने? इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बताइए। तो दोस्तों केरल इसका सही आंसर है। केरल ने मेडिसेप चिकित्सा बीमा की योजना की शुरुआत की। इसमें से तीन लाख रुपए, कितने रुपए? तो तीन लाख रुपए आपको दिए जाएंगे जो भी वहाँ के सरकारी कर्मचारी हैं उनके लिए, उनकी देखरेख के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा ने कहाँ से मिनी हबल टेलीस्कोप लॉन्च किया? और दोस्तों यह टेलीस्कोप जो लॉन्च किया नासा ने, यह अपने अमेरिका से लॉन्च करने वाला पहला सैटेलाइट है। तो कहाँ से लॉन्च किया है? ऑस्ट्रेलिया से। कहाँ से? तो ऑस्ट्रेलिया से यह सैटेलाइट लॉन्च किया गया। किसने किया? नासा ने किया। क्या नाम है इसका? Mini Hubble telescope. Next question है, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता? मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता है? हर हरनाज संधू ने, रीता फारिया ने, कैरोलिना ने और खुशी पटेल ने। इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो दोस्तों मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब खुशी पटेल ने जीता है। किसने? खुशी पटेल ने। देखिए रीता फारिया तो नहीं है, क्योंकि रीता फारिया कौन थी? रीता फारिया पहली मिस वर्ल्ड थी हमारे भारत की। और दोस्तों कैरोलिना कौन है? तो कैरोलिना अभी वर्तमान में कौन है साथियों? मिस वर्ल्ड बनी है। और हरनाज संधू कौन है? दोस्तों हरनाज संधू आपकी जो है मिस यूनिवर्स अभी फिलहाल में है करंट अफेयर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है आपका, अम्बुबाची मेला का आयोजन कहाँ किया गया? पुरी उड़ीसा में, कामाख्या माता मंदिर असम में, वृद्धेश्वर मंदिर तमिलनाडु में या कोणार्क मंदिर उड़ीसा में?
तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा बताइए? अम्बुबाची मेले का आंसर क्या होगा? कामाख्या माता मंदिर असम में किया गया है। कहाँ पे किया गया है? तो कामाख्या मंदिर में। और कामाख्या मंदिर कहाँ पे है? असम में स्थित है। कौन सा मेला किया गया है? अम्बुबाची मेले का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने सिंगल यूज प्लास्टिक वाईवैक योजना की शुरुआत की? सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करने के लिए वाईवैक योजना की शुरुआत किसने की है? उत्तर प्रदेश ने, मध्य प्रदेश ने, आंध्र प्रदेश ने या हिमाचल प्रदेश ने? इसमें से कौन सा आंसर सही है बताइए। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? हिमाचल प्रदेश ने इस योजना की शुरुआत की है। किसके लिए? जो सिंगल यूज प्लास्टिक आपकी जिस उसके बैन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? शिक्षा मंत्रालय ने जिलों के लिए केंद्र का पहला परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स जारी किया। वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है बताइए? अश्विनी वैष्णव, अनुराग ठाकुर, एस जयशंकर या धर्मेंद्र प्रधान? इसमें से सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों सही आंसर आपका है धर्मेंद्र प्रधान। कौन है? शिक्षा मंत्रालय के अभी कौन है? शिक्षा मंत्रालय किसके पास है? तो धर्मेंद्र प्रधान के पास अभी शिक्षा मंत्रालय है। तो दोस्तों यहाँ हमारी क्लास कंप्लीट होती है। हमारे हमने जो कवर किया है आज करंट अफेयर, वो 6 मंथ का करंट अफेयर कवर किया है। तो दोस्तों क्लास को एक बार शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, जिससे वो भी क्लास को देख सकें और अपनी 6 मंथ की करंट अफेयर को कवर कर सकें। दोस्तों यह जो क्वेश्चन हम लोगों ने करे हैं ये आपके किसी भी एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे और आपके किसी भी एग्जाम में आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दो, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कीजिएगा। तब तक हम लोग मिलते हैं कल, ठीक है।